हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आज के इस वीडियो में बताने वाले हैं M double P S C prelims result 2023 आप सभी कैसे देखिएगा। इस वीडियो में आप सभी को रिजल्ट देखना बताने वाला है और साथ में आप सभी को एक्सपेक्टेड cutoff कितना जाने वाला है ये भी information देने वाला है, यानी आप सभी को रिजल्ट से रिलेटेड सारी information देने वाला है। तो आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर previous M P P S C prelims cut off की बात कर लेते हैं। यहाँ पर male and female cut off का बात कर लेते हैं, ठीक है। तो कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप सभी को शो कर रहा है। जनरल का देख सकते हैं यहाँ पर एक सौ चौवन अंक के बीच जाएगा, ठीक है। मेल में एंड फीमेल में एक सौ बावन अंक के बीच जाएगा। ओबीसी का देख सकते हैं एक सौ अड़तालीस अंक और यहाँ पर एक सौ बयालीस अंक जाने वाला, ठीक है। एससी का एक सौ अड़तीस से यहाँ पर एक सौ चौंतीस के बीच जाएगा। एसटी का एक सौ छब्बीस से एक सौ चौबीस के बीच जाएगा। ईडब्ल्यूएस का एक सौ छत्तीस से एक सौ बत्तीस अंक के बीच जाने वाला। पीडब्ल्यूडी का एक सौ सोलह से अंठानवे के बीच जाने वाला और एक्स सर्विसमैन का एक सौ चार से यहाँ पर बयासी अंक के बीच जाने वाला, ठीक है। ये प्रीवियस Cutoff Marks है, ठीक है। अब आप सभी को यहाँ पर एक्सपेक्टेड Cutoff Marks बता देते हैं कितना जाएगा। वैसे तो तो फाइनली ये भी एक्सपेक्टेड Cutoff Marks आप सभी को देखने को मिल रहा है। ये भी कैटेगरी वाइज यहाँ पर ये मेल cutoff है एंड ये फीमेल का cutoff है। जनरल का देख सकते हैं एक सौ पचास से एक सौ साठ अंक के बीच जाएगा मेल में, ठीक है। एंड फीमेल पे देख सकते हैं एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचपन अंक के बीच जाएगा। ओबीसी का एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचपन के बीच जाएगा और यहाँ पर एक सौ चालीस से एक सौ पचास के बीच जाने वाला है। एससी का एक सौ तीस से एक सौ चालीस अंक और यहाँ पर एक सौ पैंतीस से एक सौ पैंतालीस अंक के बीच जाएगा, ठीक है। एसटी का देख सकते हैं एक सौ तीस से एक सौ चालीस अंक के बीच आएगा और यहाँ पर फीमेल में एक सौ पैंतीस से एक सौ पैंतालीस अंक के बीच आएगा। ईडब्ल्यूएस में एक सौ पैंतालीस से एक सौ पचपन के बीच जाएगा और फीमेल में एक सौ चालीस से एक सौ पचास के बीच जाने वाला, ठीक है। पीडब्ल्यूडी का एक सौ दस से एक सौ बीस अंक के बीच जाएगा और यहाँ पर मेल में एक सौ पाँच से एक सौ पंद्रह अंक के बीच जाएगा। एक्स सर्विसमैन का फाइनली यहाँ पर एक सौ बीस से एक सौ तीस अंक के बीच जाएगा और इनमें यहाँ पर नौ सौ से यहाँ पर सौ अंक के बीच जाएगा, ठीक है। यानी यहाँ पर नब्बे से सौ के बीच यहाँ पर इसमें जाने वाला, ये नौ सौ नहीं है नब्बे, ठीक है। सो ये रहा आप सभी का एक्सपेक्टेड Cutoff Marks. अब बात कर रहे हैं रिजल्ट कैसे देखिएगा। तो आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए ऑफिशियली वेबसाइट पे जाना पड़ेगा। जैसे रिजल्ट का लिंक एक्टिव हो जाता है तो आप सभी को रिजल्ट देखने के लिए application number and password fill up करना होगा जो Admit card में फिलअप किए थे, ठीक है। एंड then submit करेंगे तो आप सभी का जो रिजल्ट होगा आपके स्क्रीन पे शो कर देगा। अगर पीडीएफ में रिजल्ट आता है तो फाइनली आप सभी पीडीएफ पे क्लिक करके रिजल्ट को पीडीएफ में डाउनलोड करके वहाँ से आप सभी नेम एंड रोल नंबर को भी ढूंढ सकते हैं। सो कुछ इस प्रकार से आप सभी को रिजल्ट देखना है। अब बात करें रिजल्ट कब जारी किया जाएगा तो देखिए आप सभी का जो रिजल्ट है यहाँ पर थर्ड जून के थर्ड वीक से पहले ही रिलीज कर दिया जाएगा। जैसे रिजल्ट को जारी किया जाता है आप सभी यहाँ से देख लीजिएगा। सो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।